हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Vi SIM की कॉल डिटेल को कैसे निकाल सकते हैं, जो कि आज की इस वीडियो में एक वर्किंग ट्रिक बताने वाला हूं आपको कि किस ट्रिक से आप 100% अपने Vi SIM की कॉल डिटेल निकाल पाएंगे। इस वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी, साथ में इंटरेस्टिंग भी होगी। इस वीडियो को लाइक कर देना प्लीज़, चैनल पर न्यू आते चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जो है प्रेस कर देना। सो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम।
सो गाइज, आपको अपने Vi SIM की कॉल डिटेल को डाउनलोड करने के लिए, मतलब निकालने के लिए, सिंपल से आपको Vi का एप्लीकेशन प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर लेना है। मैं जो आपको ट्रिक बताने वाला हूँ एकदम वर्किंग ट्रिक है, एकदम जेन्युइन ट्रिक है। इसी ट्रिक की मदद से आप अपनी कॉल डिटेल को निकाल पाएंगे। अगर आपको कोई और कुछ बताता है तो उससे बिल्कुल भी आपकी हेल्प नहीं होने वाली, जो कि आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा उसी से आप अपनी कॉल डिटेल को निकालने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक कंप्लीट ध्यान से देखिएगा। तो सिंपल से आपको Vi के एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है और सिंपल से आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इस पर अपना मोबाइल नंबर अपना रजिस्टर कर लेना है। रजिस्टर मैं पहले फिलहाल से पहले से ही कर चुका हूँ, तो मैं रजिस्टर नहीं करता, इसको कट कर देता हूँ। कट करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। इधर पर आपको अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करते हैं तो कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। और साथ में इधर पर आपको एडिट प्रोफाइल का आइकॉन देखने को मिल जाता है। एडिट प्रोफाइल के आइकॉन पर आपको सिंपली से क्लिक करना है। तो इधर पर आपको अल्टरनेट मोबाइल नंबर का ऑप्शन देखने को मिलता है और साथ में इधर पर आपको ईमेल आईडी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि दोनों ही ब्लैंक है। मेरे में ये ऑप्शन दोनों ही खाली हैं क्योंकि मैंने कोई भी अल्टरनेट मोबाइल नंबर इधर पर इंटर नहीं कर रखा और ना ही कोई, कोई भी मैंने ईमेल आईडी इधर पर इंटर कर रखी है। बट इधर पर आपको एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर डालना है, मतलब कोई सा भी मोबाइल नंबर इधर पर आप डाल सकते हैं। और सिंपल से इधर पर आपको एक ईमेल आईडी भी डालनी है। अब आपको ईमेल आईडी कौन सी डालनी है, ईमेल आईडी वो डालनी है जिस पर आप अपनी कॉल डिटेल की हिस्ट्री मंगाना चाहते हैं। तो सिंपल से उसी ईमेल आईडी को इधर पर आपको इंटर कर देना है, अल्टरनेट मोबाइल नंबर डाल देना है और सिंपल से आपको सेव कर देना है। सेव करने के बाद मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे जैसे आपको बता रहा हूँ फुल स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करनी है और सिंपल से आपको 199 पर कॉल लगा देनी है। 199 पर आप कॉल लगाएंगे तो आपको कस्टमर केयर से बात करनी है। Vi SIM के कस्टमर केयर को आपको ट्रांसफ़र की जाएगी कॉल, उनसे आपको बोलना है कि सर मैं अपने सिम की कॉल डिटेल निकालना चाहता हूँ। तो वो आपको दो तरीके बताएंगे, जो कि सबसे फर्स्ट तरीका होता है वो आपसे बोलेंगे कि ई बिल के थ्रू मैं पोस्ट कुरियर से भिजवाऊंगा, आपको पूरा का पूरा डिटेल कॉल की मतलब पेपर से भिजवाऊंगा, तो उससे आप बड़ी आसानी से देख पाएंगे। उसके लिए आपको पे करने पड़ते हैं फिफ्टी रुपी। अगर आप पचास रुपये देते हैं तो आपके घर पर ही उसकी कॉल डिटेल की हिस्ट्री निकल के आ जाएगी एक कागज़ों में। और एक तरीका और भी बताते हैं वो, और एक तरीका वो और भी बताते हैं कि आपको अगर कॉल डिटेल निकालनी है ईमेल आईडी के थ्रू, तो सिंपल से आप अपनी ईमेल आईडी रजिस्टर कीजिए। कुछ ऐसा कुछ बताएंगे आपको 1 2 3 4 5 में एक मैसेज करना है अपनी ईमेल को टाइप करके। तो आप बोलेंगे कि सर मैं आ, मतलब अपनी ईमेल आईडी को ऐड कर चुका हूँ Vi application के थ्रू। तो आप उनसे बोल देंगे कि हमारी ईमेल आईडी ऐड है इस नंबर पर, तो बोल देंगे ठीक है। फिर उनसे आपको बोलना है कि सर मुझे कॉल डिटेल की मतलब पूरी ई बिल सेंड कर दीजिए इसी ईमेल पर, तो वो आपको ई बिल सेंड कर देते हैं। मैंने खुद मंगवाई थी, इस नंबर की नहीं, मैंने दूसरे नंबर की अपने मंगवाई थी तो बट उसकी आ गई थी पूरी की पूरी ईमेल, मेरे पीडीएफ फाइल आ गई थी मेरे ईमेल पर, तो मैं आपको बता रहा हूँ। तो इस तरीके से आप बड़ी आसानी से अपने कॉल डिटेल की पीडीएफ फाइल मंगा सकते हैं एक कस्टमर केयर से बात करके। और कोई भी तरीका आपको देखने को नहीं मिलता, ना ही एप्लीकेशन के थ्रू देखने को मिलता है, ना ही आप मैसेज करते हैं तो कोई भी तरीका देखने को नहीं मिलता। आपको कस्टमर केयर से बात करनी ही पड़ेगी, तभी आपकी कॉल डिटेल की पीडीएफ फाइल आपके ईमेल पर ट्रांसफ़र की जाएगी। तो आपको बस ये ध्यान रखना है कि वो पूछेंगे ईमेल आईडी इंटर करने के लिए, तो आप बोलेंगे कि ईमेल आईडी हमने इंटर कर दी है, और आपसे वो बस इतना आपको करना है कि हमने ईमेल आईडी इंटर कर दी है, फिर आपको बोलना है कि सर जी हमारे में पीडीएफ फाइल भेज दीजिए ईमेल पर, तो वो आपको भेज देंगे। सो गाइस इस तरह से आप बड़ी आसानी से अपने Vi सिम की कॉल डिटेल की हिस्ट्री हिस्टोरी मंगवा सकते हैं। तो गाइस उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी आपको। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। प्लीज चैनल पर नहीं हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जो पास कर देना। और भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे इंस्टाग्राम पर आप पूछ सकते हैं, यूजर नेम है वैसे ट्वेंटी सेवन, लिंक डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। Thanks for watching guys.